हम बाइब बच्चों आज हम ग्लास नाइन्थ बहुत ही विज्यान, फिजिक्स मतलब ठिक फिजिक्स चैप्टर से केरड़न ठिक यह विज्यां का विज्यान में बहुत होते हैं बहुत है विज्यान रसायन विज्यान और जह् Stick तो यह उप आपका बहुती विज्ञान है ठीक हमने एक आपका एक चैप्टर पढ़ा था ठीक क्या पढ़ लिया था आप लोगों ने तिक गती उसी के बाद आपका चैप्टर से केर ने बल तो बल का ये पार्ट फर्ष्ट है ठीक है तो देखेंगे आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे ठी ठीक बल और सबसे पहली हेडिंग भी बल है ठीक तो देखते हैं बल क्या है ठीक देखेंगे बल बल क्या है या किसी भी कारी को करने में मदद करता है ठीक बल क्या होता है कि ये किसी भी कारी को करने में मदद करता है ठीक किसी भी कारी को करने के लिए या तो हमें वस तो ख खीचनी पड़ती है या धकेलनी पड़ती है तो क्या कह रहा है कि किसी भी काद को करने के लिए या तो हमें वस्तु खीचनी पड़ती है या धकेलनी पड़ती है इसे खीचनी और धकेलने को ही बल कहा जाता है तो हम बल को असानी से बता सकते हैं कि किसी भी काद को करने के लि कि दरवाजी को खूलने के लिए यह तो धर्वाजा फ्हीचा जाता है या धठेला जाता है ठीक क्या अम्यारी की दराज़ को खोलने के लिए अ स्वार मिगता है कि और बन्न करने के लिन राज़ ये इसे क्या कहते हैं इसमें भी हमारा बल लगता है इसके बाद हीडिंग हम डालेंगे बल का प्रभाव ठीक है तो आप देंगे बल का प्रभाव कहां का पर होगा ठीक है तो देखेंगे इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे नमबर एक बल किसी इस्थिर वस्त को गतिसील बनाता है क्या होता है बल किसी स्थीर को एक जगा रूकी हुई ए क्या उसको क्या उस वस्थीक गतसीर बनाता है जैसी एक जामेमने कज pressie आर उनार व्हा कंगर ने घर हो चा स्थीर फुटबाल को पयर से दाका हरने पर घर N train बल किसी गतिसील वस्त को इस्तिर कर देता है ठीक है अगर गतिसील वस्त है तो उसमें हम बल लगाएंगे तो उसको क्या कर देगा इस्तिर कर देगा और यहां किसमें होगा देखें जैसे गाडियों में ब्रेक लगाने से गारी रुख जाती है तो उसमें भी क्या लगता है बल लगता है और वो क्या हो जाती इस्तिर हो जाती है गारी क्या हो जाती एक जगा खड़ी हो जाती इस्तिर हो जाती है ठीक फिर देखेंगे तीसरा नमबर बल किसी भी गतसील वस्तु की दिसा बदल देता है जैसे साइकल के हैंडल पर बल लगाने से उसकी दिसा बदल जात तो क्या होता है कि जब हम साइकल के हैंडल पर बल लगाते हैं तो उसकी दिसा क्या होती है बदल जाती है इसी प्रकार का इस्टुडिंग गुमाने से दिसा बदल जाती है जहां पर हमको जाना होता है उस तरह मोड लेते हैं तो उसमें क्या लगता है बल लगता है साइकल के ह स्भाइकल के हैंडल समोट तो इसके क्या लगता है लगता है ठीक से वाहन के विए को तो और जा सकता है या ब्रेक लगाने के विए को कम किया जा सकता है ठीक है तो यहाँ पर क्या करता है ब्रेक लगाने से उसका वेक कम कर सकते हैं बल के द्वारा ठीक फिर देखें अगला नमबर बल किसी वस्तु के आकरती और आकार में परिवर्टन कर देता है तो हम जब लगाते हैं कोई वस्तु में तो उसमें क्या होता है आकरती और आकार में परिवर्टन कर देता है जैसे हम एक्जामपल मिलेंगे हताओडा ठीक हताओडा मारने से किसी भी पत्थर के कई टुकडे हो जाते हैं ठीक है जो हम किसी वस्तु में क्या करते हैं किसी वस् यहां पर प्रभाव और देखेंगे बल कितने प्रकार के होते हैं। तो सकति भी यहां पर देखा गर वेर। निष्ञप नीछ प्रभावी करते हैं। ठीक है ठीक और उनका परिडामी और निट बल सूने होता है ठीक है बल संत्रित जब कह जाते हैं जब एक दूसरे को निश्च प्रभावी करते हैं ठीक है और उनका परिडामी बल सूने हो जाता है ठीक जांपल में हम लेंगे बताएंगे एक जांपल में रसा कसी के खेल में जब दोनों टीमें रसय को बराबर बल से खिंचती तब परिणामी बल सूर्स्टी समीआ जाएन की सबस्याथ करके तो तुम इसमें अपनी तरफ कीचे ऱोगा तो लोगे कि सी जीदे का मिलका है कि अब डता पर क्या होता है है यहां पर बतााएा तरह जा रहा है कि दुनों टीम में अपने इस्थान पर इस्थिर बनी होगा और दोनों तीमों दौरा रसे पर लगाया गया अबल संतुली दबल है ठीक है दोनों तीमों दौरा रसे पर लगाया गया अबल यहां पर क्या है संतुली दबल है ठीक है फिर देखेंगे इसके आगे क्या है संतुली दबल किसी भी वस्तु की आवस्था में परिवर्टन नहीं लाता है क्या कहता है कि जो संतुलित बल होता है किसी भी वस्तु की आवस्था में परिवर्टन नहीं लाता है क्योंकि यहाँ बल समान परिमार का होता है परन्त विपरीद दिसाओं में होता है ठीक है तो क्या कहता है कि यह बल समान परिमान का होता है परन्तों बिप्री दिसाओं में ठीक होता है तो देखें यहाँ पर क्या है ठीक आगे क्या कह रहा है कि संतुलित बल किसी भी वस्तु की आकरती और आकार में परिवर्तन कर देता है ठीक संतुलित बल जो होता है तो व भूरा है छक्राव फूला गुबारा होता है तो गुबारीक आकरत है को परिवर्तन को में energy क्या है देखेंगे देखेंगे दो अगली है शुर्मारी जब किसी वच्ट और लगले नैक भलों का ठीक जब किसी वस्त बल ठीक लगे अनेक बलों का परिडामी बल शून नहीं होता है तो उस बल को आज संतुरित बल कहा जाता है यह आज संतुरित बल निन्य प्रिभाव द्वारा देख सकते हैं इसको हम तो कैसे देखेंगे किसे भी स्थिर वस्तु को गत्सील कर देता है किसी भी इस थिर वस्तु को जो एक जगा ठैरी हुई होती है इस थिर वस्तु उसको क्या कर देता है किसी भी गतसील वस्तु के वेग को बढ़ा देता है कि में गतसील वस्तु के वे को बढ़ा देता है। कि स्थिर बना देता है। ठीक है किसी भी गतिसील वस्तु को इस्तिर बना देता है फिर आगे देखेंगे किसी भी वस्तु के आकरतियों आकार में परिवर्तन कर देता है ये भी क्या करता है कि किसी भी वस्तु के आकरतियों आकार में परिवर्तन कर देता है ठीक फिर देखेंगे इसके आगे हम ठीक ह इसके आगे हम पढ़ेंगे क्या करा है डियाँ नीूटन के गतीके नियम ठीक है ठीक क्या पढ़ेंगे आज इतना ही पढ़ते हैं संत लीद बल किया होता और आशंतुलित बलतिया होता, इसके प्रकार हमने पड़ें, ठीक, तो आपको क्या करना है, कि ये सेकंड चैप्टर है आपका, ठीक, बहुत एक विज्ञान का, तो इसको आपको कर लेना है, इस ही के आगे हम, ठीक, अगली क्लास में इस ही के आगे अध्यान करेंगे, ठीक, thanks class thanks for watching this video